दोस्तों, सन उन्नीस में सुरैया, प्रेमनाथ और पृथ्वीराज कपूर जी की फिल्म रुस्तम सोहराब आई थी। इस फिल्म के गीत जरा याद कीजिए। ये कैसी अजब दास्तां हो गई है, छुपाते छुपाते बयां हो गई है। माजंदरा माजंदरा, मेरे वतन मेरे जहां, और ए दिलरुबा नजरे मिला, फिर तुम्हारी याद आई ए सनम, हम ना भूलेंगे तुम्हें अल्लाह कसम। कितने मधुर सारे ये गीत हैं। लेकिन दोस्तों, क्या कोई ये कह सकता है, क्या ये विश्वसनीय है कि ये सभी गीत संगीतबद्ध करने वाले संगीतकार का ये आखिरी फिल्म था? इसके बाद उन्हें कोई फिल्म नहीं मिली और उनके संगीतकार करियर समाप्त हो गई। जी हाँ, संगीतकार सज्जाद हुसैन, उन्हीं के बारे में आज बात करेंगे। संगीतकार सज्जाद अपने मूडी और गुस्सैल स्वभाव के कारण ना तो कभी टॉप पर पहुंच सके और ना लंबे समय तक चलने वाले करियर बना सके। अपने साथी संगीतकारों के बारे में अपमानजनक राय देना या उनके मजाक उड़ाना उनके स्वभाव के अहमियत थी। उनके गुस्सैल स्वभाव के कारण उन्हें कई फिल्मों का संगीत निर्देशन बीच में ही छोड़ना पड़ा था। अगर सज्जाद की संगीत प्रतिभा पूरी तरह से खिलकर बाहर आती तो हमें ज्यादा मधुर और विशिष्ट तर्जें सुनने को मिलती, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं। सज्जाद हुसैन एक ऐसे संगीतकार है जिनके फिल्में बहुत कम होते हुए भी कई संगीत प्रेमियों के दिल में बहुत ऊंचे स्थान पर विराजमान है। सज्जाद हुसैन मैंडोलिन बहुत बढ़िया तरीके से बजाते थे। जो लोग मैंडोलिन ये साज से परिचित नहीं है वो दिलवाले दुल्हनिया के टाइटल सॉन्ग देखिए, शाहरुख खान के हाथ में जो साज है उसी को मैंडोलिन कहते हैं। सन 1944 में सज्जाद हुसैन की फिल्म दोस्त आई थी। इस फिल्म में नूर जहां का गाया हुआ एक बेहद मधुर गीत बदनाम मोहब्बत कौन करे, इस गीत में बदनाम ये शब्द पर भार देकर थोड़ा वजन डालकर नूर जहां ने पंजाबी लहके से गाया था और बहुत ही मधुर लगा था वो संगीत सुनने में। dilip kumar अभिनीत फिल्म संगदिल के गीत कहाँ हो कहाँ मेरे जीवन सहारे और ये हवा ये रात ये चांदनी तेरी एक अदा पे निसार है, वो तो चले गए ए दिल यादों की उनसे प्यार कर, सुनने में कितना मधुर लगता है। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं ये सारे गाने जरूर सुनिए। 1946 में अठारह सौ सत्तावन के ऐतिहासिक पटभूमि पर एक फिल्म बनी थी जिसका नाम था अठारह सौ सत्तावन। सुरैया का गाया हुआ कुछ मधुर गीत जिसका कंपोज सज्जाद हुसैन ने किया था, वो सुनने में बड़ा अच्छा लगता है। फिल्म खेल 1950 में रिलीज हुई थी, उसमें लता मंगेशकर जी का गाया हुआ एक गीत जाते हो तो जाओ हम भी यहाँ, आज भी सुनने को अच्छा लगता है। dilip kumar अभिनीत फिल्म हलचल जो सन उन्नीस सौ इक्यावन में रिलीज हुई थी, उसके कुछ गाने जैसे कि आज मेरे नसीब ने मुझको रुला दिया है के धुन सज्जाद हुसैन की बनाई हुई थी। dilip kumar से अनबनी के कारण सज्जाद हुसैन ने ये फिल्म बीच में ही छोड़ दी थी, तो फिल्म के संगीत मोहम्मद रफ़ी साहब ने खुद तैयार किए थे। सज्जाद हुसैन के संगीत से सजाए हुए कुछ मशहूर फिल्में हैं। 1944 में रिलीज हुई दोस्त और गाली, 1946 में रिलीज हुई अठारह सौ सत्तावन, उसके बाद खेल, मगरूर, सैया, हलचल, संगदिल, ये सारे फिल्में 1950 में रिलीज हुई थी। रुखसाना और उनके आखिरी फिल्म रुस्तम सोहराब जो 1962 में रिलीज हुई। सज्जाद हुसैन के बदतमीजी की कई किस्से मशहूर हैं। कहते हैं dilip kumar जिस फिल्म में काम करते थे उस फिल्म के डायरेक्शन और संगीत में भी वो टांग अड़ाते थे, वो उनकी आदत थी। फिल्म संगदिल के वक्त जब dilip kumar ने सज्जाद हुसैन को कुछ मशवरा दिया तो सज्जाद हुसैन ने dilip kumar को सीधा कह दिया, जब मैं तुम्हें एक्टिंग सिखाने आऊं तब तुम मुझे संगीत सिखाने आना। सज्जाद हुसैन कहते थे हिंदी फिल्मों में सिर्फ दो ही उत्तम संगीतकार हैं, एक सज्जाद हुसैन और दो गुलाम हैदर। सज्जाद हुसैन संगीतकार नौशाद को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। उनके नौशाद साहब के साथ अनबनी का क्या वजह है ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन एक बार एक गाने रिकॉर्डिंग के समय वो लता मंगेशकर जी को बोले थे कि लता जी जरा ठीक से गाइए, ये सज्जाद हुसैन का बनाया हुआ संगीत है, नौशाद का नहीं। यहां तक सज्जाद हुसैन ने अपने घर के कुत्ते का नाम नौशाद रख दिए थे। फिल्म संगदिल के गीत वो तो चले गए ए दिल के रिहर्सल के वक्त ये घटना हुई थी, जिस घटना के जिक्र हम थोड़े ही देर पहले किए कि सज्जाद हुसैन ने लता मंगेशकर को नौशाद जी के बारे में क्या कहा था।
सज्जाद हुसैन किशोर कुमार को शोर कुमार कह के बुलाते थे और तलत महमूद को कहते थे गलत महमूद। फिल्म हलचल के डायरेक्टर थे K. Asif, जो भारतीय फिल्म इतिहास में मुगले आजम फिल्म के लिए अमर हो गए हैं। हम जानते हैं कि K. Asif के गाल अच्छे नहीं थे। सज्जाद हुसैन जैसे धुनी और बदजुबान संगीतकार K. Asif की भी परवाह नहीं किए और वो एक बार K. Asif से कह दिए कि अपने गालों पर आरोह अवरोह ठीक नहीं है और मुझे संगीत सिखाने आते हो। सज्जाद हुसैन से नाराज dilip kumar ने फिल्म हलचल में से सज्जाद हुसैन को निकालने को कहा। तब K. Asif ने dilip kumar को कहा कि अगर तुम्हारा मन नहीं लगता है तो तुम जा सकते हो, लेकिन मैं सज्जाद हुसैन को नहीं निकालूंगा, मुझे सज्जाद के बगैर नहीं चलेगा। K. Asif जी का उनके जैसे हस्ती का ऐसे बात यही समझाता है कि भले ही मिजाज में कोई कमी उनका है, लेकिन सज्जाद हुसैन किस दर्जे के संगीतकार।